Hello and welcome to our YouTube channel Rubal Solutions. Students, in this program we will enter an array and display the prime numbers in that array. Okay, बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है। इससे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी कि एक एरे में वैल्यूज़ कैसे डालते हैं और फिर कंपेयर कैसे करते हैं और फिर आउटपुट कैसे दिखाते हैं। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। Hash include stdio.h int main। उसके बाद हमने एक एरे लिया a10 से, एक एरे लिया प्राइम 10 से, मतलब एक एरे लिया ताकि हम एंट्री डलवा पाएँ, एक एरे लिया ताकि हम उसमें से प्राइम नंबर निकाल पाएँ। और n, I, j, c और t ऐसे वेरिएबल्स हैं जो कि काम आएंगे लूपिंग में और कंपैरिजन में। ठीक है, अब सबसे पहले printf करवाएंगे यूज़र से कि वो कितने एरे डलवाना चाहता है, 1 2 3 4 5, मतलब कितने एलिमेंट्स डलवाना चाहता है। और हम कैसे डलवाएंगे, पहले उसको मैसेज शो करेंगे, उसके बाद स्कैनएफ सिंपल करके एंड एन करके उसको वैल्यू डलवा लेंगे। ठीक है, उसके बाद जब उसने डाल दिया कि मैं 5 डलवाना चाहता हूँ, उसके बाद printf करेंगे और यूज़र से लूप के थ्रू वैल्यूज़ एंटर करवाएंगे ए में। किस में डलवाएंगे, ए। फॉर कंडीशन लगेगी i equal to 0, i less than equal to n, i plus plus। उसके बाद scanf करवाएंगे एंड ai में सारी वैल्यूज़ डलवाएंगे। ठीक है, उस यहाँ इस लूप से क्या हुआ कि सारी वैल्यूज़ ai में आ गई जो भी यूज़र ने डाली। उसके बाद अब शुरू हुई प्राइम नंबर की कंडीशंस। तो फॉर लूप लगाई वही i to n के लिए, c पहले इनिशियलाइज 0 कर दिया, फिर कंडीशन ये है if j is equal to 2 and j is less than ai, j plus plus. If j percentage j is ai percentage j is equal to equal to 0, then c is equal to 1. आपको पता है हमने पुराने प्रोग्राम prime numbers के किए हैं, तो हमें एक वेरिएबल चाहिए होता है जिससे हम डिसाइड करते हैं क्या वो प्राइम नंबर है या नहीं है। ठीक है, अगर c equal to equal to 0 है तो उसको क्या कहते हैं, प्राइम नंबर की जो एरे है उसमें डालते जाओ और प्लस प्लस करते जाओ। अगर c equal to 1 है तो ब्रेक कर दो, क्या कर दो, ब्रेक करके वो नीचे आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम जब हमारे पास प्राइम नंबर आ गया, प्राइम नंबर कहाँ पर आ गया, प्राइम टी में, तो हमें उसे प्रिंट करवाना है। तो प्रिंट करवाने के लिए हम क्या बोलेंगे, printf हम प्रिंट करवा रहे हैं, लूप लगाएंगे I equal to 0, I less than t। अब t क्यों लगाएंगे, क्योंकि प्राइम t में सारी वैल्यूज हैं। आपने देखा पहले लूप क्या लगाई थी, I less than equal to ai और I less than equal to 1 n। अब जो लेटेस्ट वैल्यूज हैं प्राइम नंबर की वो प्राइम t में है, तो लूप कहाँ से लगेगी, for I equal to 0, I less than t, I plus plus, और printf करवाएंगे प्राइम i को।
और रिटर्न 0 कर देंगे। I hope this program is clear. इससे आपको ये सीखने को मिलेगा कि दो लूप्स के साथ कैसे काम करते हैं। एक लूप है जो एंटर करवाने के काम आई है, एक ही लूप है जो डिस्प्ले करवाने के काम आई है, ठीक है। और दो ही एरेज हैं, क्योंकि अलग अलग आंसर्स हैं इसलिए दो एरर्स हैं। I hope this program is clear. I find this program very interesting. Thank you for this program, programmer. Thank you for all the support you are giving. I will show you the output also. Run करेंगे। अभी हम एंटर लिमिट, अभी मैं डालूंगी 5 नंबर्स, ठीक है। मैंने डाला 12, जो हमें पता है कि प्राइम नंबर नहीं है, 5, 3, 75, 45। अब इसमें से प्राइम नंबर कौन कौन से हैं? सिर्फ 5 और 2। आपने देखा कितना अच्छा प्रोग्राम है। और प्लीज़ आप नोट्स बनाते जाइए और इन प्रोग्राम्स को आप comment box से भी ले सकते हैं और उसे रन करके देखिए कि आपके कंप्यूटर में रन हो रहा है। और अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें ज़रूर बताइए, मैं ज़रूर सॉल्व करूँगी। आप हमें फेसबुक पेज के थ्रू या इंस्टाग्राम के थ्रू या यूट्यूब कमेंट्स के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for all the support you are giving. Love love, have a nice day.